Hey guys, welcome to PM Paathshaala guys. आज हम लेकर आए हैं economy के Shorts जो गाइस रह गए थे, बाकी सारे टॉपिक्स को कवर कर दिया गया है। आप चाहें तो पॉलिटी, गवर्नेंस, इंटरनेशनल रिलेशंस और economy गाइस पूरा तरह से चैनल पर दिखाए गए हैं, बहुत बेहतरीन ढंग से आपको डेप्थ में बताए गए हैं कैसे कैसे आपको अप्रोच करना है टॉपिक्स को। तो आप सभी इसको देख सकते हैं। दिसंबर मंथ की ये monthly magazine है, उसको कर रहे हैं। गाइस कुछ क्वेश्चंस करते हैं लोग जनवरी की। गाइस पहले दिसंबर की monthly magazine आप कर लो, उसके बाद जनवरी की भी करेंगे। सीक्वेंस में रहो तो ज़्यादा बेहतरीन रहेगा। अच्छा, उसके बाद देखो कल मैं ना वीडियो डाल नहीं पाई थी, सॉरी फॉर द सेम, क्योंकि कल बहुत सारा स्केड्यूल था और इस वजह से नहीं हो पाया। आज हम देखते हैं आपके न्यूज़ इन शॉर्ट जो economy सेक्शन के हैं। पहला ही सेक्शन जाए हम डिस्कस करने वाले हैं आज का, वो बात कहेगा नेशनल स्टार्टअप एडवाइजरी काउंसिल के बारे में। ये किस तरह की बॉडी है, क्वेश्चन आ सकता है ना कि नेशनल स्टार्टअप एडवाइजरी काउंसिल किस तरह की बॉडी है। तो 2020 में नोटिफाई किया गया और इसको ministry of commerce and industry ने बनाया है, एक डिपार्टमेंट के अंडर डाला है, department for promotion of industry and internal trade के अंदर है ये। इसका काम है गवर्नमेंट को एडवाइस करना, इनोवेशन एंड स्टार्टअप्स को देखना और इकोनॉमिक ग्रोथ को सस्टेनेबली चलाना। ठीक है, इसके अंदर क्या होता है, कौन लोग बैठते हैं, कॉम्पोजिशन क्या है, कह रहा जो हेड होंगे यूनियन मिनिस्टर जो होंगे कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के वो होते हैं। इसके अलावा कुछ और दूसरे मिनिस्टर्स होते हैं डिपार्टमेंट्स के, ऑर्गेनाइजेशंस के, कुछ नॉन ऑफिशियल मेंबर्स भी होते हैं इसके अंदर, ठीक है, जिनका कि टर्म टू इयर्स का होता है, ऐसा याद रखना। और या जो भी आपका फर्दर ऑर्डर अगर कुछ हो तो जो भी अर्लियर आ जाए उसके अकॉर्डिंग। अच्छा देखो अब ये है क्यों, एन एस ए सी जो है आपका नेशनल जो आपका स्टार्टअप एडवाइजरी काउंसिल है, इसका काम क्या है? इसका काम है रेगुलर बेसिस पे innovation among citizens and students को फोस्टर करना, ठीक है, उनको बताना कि कल्चर ऑफ इनोवेशन एक क्रिएट हो, स्टार्टअप्स की तरफ लेके जाना उनको, क्योंकि देखो हम चाहते हैं जॉब सीकर कम हो जाएं और जॉब क्रिएटर ज़्यादा हो जाएं। फिर हम क्या करते हैं, इंडियन स्टार्टअप जो भी खुल रहा है इस इंस्टीट्यूशन के तहत, एन एस ए सी के तहत मोबिलाइज किया जाता है ग्लोबल कैपिटल इन्वेस्टमेंट ताकि हो पाए, और स्टार्टअप्स पर जो ओरिजिनल प्रमोटर है उसको कंट्रोल करना, ठीक है, और एक्सेस उसके बढ़ाना, इंडियन स्टार्टअप्स के लिए मार्केट का एक्सेस भी दिलवाना, तो इसका बहुत इंपॉर्टेंट काम है। अब क्या हुआ, upon completion of two year term N S A C, central government ने दो नॉमिनेट किए हैं नॉन ऑफिशियल मेंबर्स को, ठीक है, ये भी याद रखना। इनके अचीवमेंट प्रोग्राम्स याद रखना, जैसे मार्ग है, नेशनल मेंटोरशिप वाला है, नेवेक है, स्टार्टअप चैंपियन 2.0 है, ये सारे के सारे प्रोग्राम्स हैं जो एन एस ए सी ने कराए हैं। इन्होंने और भी ऐसे इनिशिएटिव लिए कि इंडिया में कैसा एक एटमॉस्फेयर क्रिएट हो जाए, स्टार्टअप्स का एटमॉस्फेयर क्रिएट हो जाए। उसके लिए स्टार्टअप इंडिया है जो स्टार्टअप कल्चर को कैटलाइज करेगा। फंडिंग भी करते हैं ये दस हज़ार करोड़ रुपीस की, ताकि आप फंडिंग के स्टार्टअप्स की नीड्स को फुलफिल करो। स्कीम बेसिकली ताकि आप इंटेलेक्चुअल जो स्टार्टअप प्रॉपर्टी प्रोटेक्शन है उसको प्रमोट कर पाओ।
इसके अलावा वर्चुअल प्लेटफॉर्म्स की तैयारी कराना, मेंटोरशिप, एडवाइजरी असिस्टेंस, ये सारी चीज़ें देना, इसी को कहते हैं मार्ग प्रोग्राम। तो याद रखना मार्ग का क्या फुल फॉर्म होता है, mentorship, advisory, assistance, resilience and growth. इसका काम ही है, देखो आपको नहीं पता ना, हमने स्कूल में तो सीखा नहीं होता एंटरप्रेन्योरशिप, स्टार्टअप्स कैसे ओपन करना है। इसीलिए मैं अभी देखो कल भी मैं किसी अपने स्टूडेंट के साथ डिस्कस कर रही थी कि बैचलर ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप का कोर्स भी कितना इंपॉर्टेंट है, वो आपको इसी तरफ लेके जाएगा, स्टार्टअप्स को कैसे ओपन करना है, कैसे इंडस्ट्रीज़ को लगाना है, कैसे रेवेन्यू शेयरिंग होती है, कैसे कैपिटल क्रिएट करना है, कैसे इनोवेशन की तरफ बढ़ना है। तो इस कोर्स में it is more related to the practical kind of course जो बैचलर ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप होता है। अब ये जो एन एस ए सी है ना, ये आपको ये सारे काम करवाती है, मार्ग प्रोग्राम में ले जा ले जाके मेंटोर्स देती है कि स्टार्टअप्स कैसे क्रिएट करने हैं। क्योंकि देखो हम ना सच में अब ये चाहते हैं कि ज़्यादा लोग जॉब्स की तरफ, गवर्नमेंट जॉब्स की तरफ मत भागें, क्योंकि कितने लोग आईएएस देंगे और कितना, देखो एक प्लान बी होना चाहिए ना, उसके लिए ही बात कर रहे हैं। प्लान बी का मेरा ये मतलब नहीं है आपको डिस्करेज करने का, कोई वो नहीं है, ठीक है, कि आप एस्पिरेंट मूवी देख कर आए और मैं जो मैंने एक ले लिया, वचन ले लिया कि मैं प्लान ए की तरफ ही बढ़ूंगा तो मैं प्लान बी की तरफ देखूंगा ही नहीं। ये वाला मकसद अभी मैं इस मामले में नहीं बात कर रही हूँ। ये मामला ये वाला है कि एक इनोवेटिव माइंड भी आपके अंदर होना चाहिए कि तैयारी के समय आप ऐसा ना हो जाओ कि आप सिर्फ तैयारी तैयारी करते रहे। अच्छी बात है तैयारी आप डेडिकेटली करिए, बट अपने इनोवेशन को भी किल मत होने देना कि कुछ ना कुछ हमारे सभी के अंदर एक स्पेसिफिक फैक्टर, एस फैक्टर जिसे कहते हैं, वो होता है, उसको पहचानो और देखो कुछ ना कुछ आइडिया जनरेट होगा। उस आइडिया के चाहती चल के कुछ स्टार्टअप्स वगैरह के बारे में भी अगर आप सोचना चाहते हो या अपने अपने आसपास के लोगों को ये आइडियाज़ दे सकते हो, क्योंकि मैं कई लोगों को देखती हूँ, एस्पिरेंट्स को देखती हूँ कि वो कई सारे अटैम्प्ट देकर भी एग्जॉस्ट हो गए और नहीं हो पा रहा है, फिर भी वो उसी चीज़ पे लगे हुए हैं, परेशान हो रही हैं, फैमिलीज़ भी परेशान हो रही हैं। तो बहुत अच्छा तरीका होता है कि हम अपने इनोवेशन को किसी भी लेवल पर ना मारें, ठीक है। आपको एज अ ब्यूरोक्रेट भी बहुत काम करेंगी ये चीज़ें, ठीक है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक है जिसमें हम बात करने जा रहे हैं reforming sovereign credit rating process. यानी जो ऑफिस है सीई का, उसके रिसेंट पब्लिकेशन आई, उन्होंने कुछ क्रिटिकल इश्यूज को एड्रेस करते हुए बोला है कि जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज है ना, वो सॉवरेन रेटिंग को निकालने के लिए ट्रांसपेरेंसी वाले मेथड्स का इस्तेमाल ही नहीं करती हैं, पता ही नहीं चलता ये कैसे कैलकुलेट कर रही हैं, बहुत ओपेक मामला है। तो करेंटली इंडिया को क्या किया गया, इंडिया को इन्वेस्टमेंट ग्रेड दी गई बाय थ्री मेजर सीआरए, जिसको कौन कौन निकालता है, Standard and Poor, S and P, Moody's and Fitch. Rating agencies बहुत तरीके अपनाती हैं, पैरामीटर्स तय करती हैं किसी भी कंट्री को रेट करने में सॉवरेन, ठीक है।
अब इसमें लेकिन क्या क्या कंसर्न्स आए, क्योंकि हमें तो कंसर्न्स की तरफ ध्यान देना है कि जब हम कह रहे हैं, क्रिटिसाइज कर रहे हैं, तो किस बेसिस पे कर रहे हैं। रेटिंग मेथड जो डेवलपिंग कंट्रीज का है ना, वो उसकी वजह से डिसएडवांटेज फील होता है डेवलपिंग नेशंस को, क्योंकि फिच की जो मेथडोलॉजी है वो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा उसका वेट रहता है फॉरेन ओनरशिप ऑफ बैंक्स में। वो हमेशा दिमाग से निकाल देते हैं कि स्टेट रन जो एंटिटीज़ जो हैं वाले बैंक्स हैं उनकी तरफ उनका ध्यान ही नहीं जाता। एक्सपर्ट जो एजेंसी से कंसल्ट भी कर रहे हैं तो वो भी बड़ा नॉन ट्रांसपेरेंट वे है, पता ही नहीं चलता कैसे कंसल्ट किस बेसिस पे करा जा रहा है, क्लैरिटी ही नहीं है किस चीज़ का वेट कितना असाइन किया गया है। इंडिया को इस लास्ट फिफ्टीन ईयर्स से ट्रिपल बी कैटेगरी में ही डाला गया है। भैया रीज़न तो बताओ, कुछ नहीं हुआ क्या हमारे देश में पंद्रह साल से, इतना हमारा बुरा हाल तो नहीं रहा है, तो रेटिंग क्यों इतनी ख़राब होती है हमारी? इसीलिए हम इसको कंसर्न में दिखा रहे हैं कि एक तो इसका एक्सपर्ट जो कंसल्ट करता है उसका मेथड हमें ओपेक लगता है, फिर जो फिच का मेथड है कि वो बहुत ज़्यादा ग्रेटर वेट देते हैं फॉरेन ओनरशिप ऑफ बैंक में, हमें वो भी नहीं बात समझ आती। हमें ये भी नहीं बताते आपकी वेट आपने किस बेसिस पर किस चीज़ पे कितना वेट असाइन करा है, वो भी नहीं बताते आप हमें। तो despite India climbing the ladders of from the twelfth largest economy, कह रहा है दो हज़ार आठ में बारहवीं economy थे लार्जेस्ट economy, आज दो हज़ार तेईस के अंदर दिसंबर दो हज़ार तेईस तक हमने फिफ्थ लार्जेस्ट economy है, still you are saying like this कि हमारा ट्रिपल बी ही रहा है क्रेडिट रेटिंग। तो यानी कि जो सब्जेक्टिव असेसमेंट है वो सिर्फ एडवांस इकोनॉमीज को ही हेल्प कर रही है। मतलब आप सिर्फ डेवलप नेशंस को ही देखते हो, आप उन्हीं के बारे में सोचते हो, उन्हीं की चाहते हो, आपके इन्वेस्टर्स उन्हीं के आके क्रेडिट, देखो क्रेडिट रेटिंग बहुत इंपैक्ट डालती है आपकी स्टॉक मार्केट पर। आपके यहाँ इन्वेस्टर्स तभी पैसा लगाएंगे जब देखेंगे कि आपकी कंट्री की क्रेडिट वर्थिनेस कितनी है। आपको बैंक लोन ऐसे ही दे देता है, आपका क्रेडिट वर्थिनेस आपके अकाउंट में कितने मंथ से कितने पैसे क्या चल रहा है सब आपका देखे जाने के बाद आपको लोन सैंक्शन किए जाते हैं, ऐसे ही नहीं कोई लोन उठा के दे देता। तो सब्जेक्टिव असेसमेंट है, फिर हैवी रिलायंस है आपकी वर्ल्ड बैंक तो मतलब उसी हिसाब से इन्फर्ट करता है कंट्रीज को, क्वालिटी ऑफ इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म उसी से आप इन्फर कर लेते हो। तो इंडिया में जो सेबी है उसने जबकि क्रेडिट एजेंसी हमारी खुद की बनी हुई है, हमने उसको SEBI credit rating agency regulation nineteen ninety nine के तहत बना रखा है, तो prominent credit rating agencies in India है, बहुत सारी हैं, क्रिसिल है, केयर है, आई सी आर ए है, एक्यूट ये वाला रेटिंग्स है, ब्रिकवर्क रेटिंग है, इंडिया रेटिंग वाला रिसर्च प्राइवेट लिमिटेड है। तो बहुत सारे तरीकों का इस्तेमाल किया जाता है, पैरामीटर्स का इस्तेमाल किया जाता है ताकि किसी भी नेशन को सॉवरेन माना जाए। याद रखना, पेपर में क्वेश्चन इनडायरेक्टली आए, डायरेक्टली आए, प्रीलिम्स में आए, आपकी मुँह जुबानी होना चाहिए आंसर इसका कि कौन से पैरामीटर हैं जिससे किसी भी कंट्री की क्रेडिट रेटिंग एजेंसी को सॉवरेन माना जाता है, उसका डेट बर्डन कैसा है, उसके यहाँ पॉलिटिकल रिस्क कैसे हैं, लगाओ, क्योंकि इन्वेस्टर इसी के बेसिस पर ही आपकी कंट्री में पैसा लगाएगा, बाहर का हो चाहे डोमेस्टिकली भी इवन।
Exchange rate regimes, growth rate कैसी है आपकी, इन चार पैरामीटर से, यानी कि डीपीईजी, ये इन चार पैरामीटर से आपका सारा डिसाइड हो जाता है कि आपकी क्रेडिट रेटिंग जो है वर्थनेस कितनी है और सॉवरेन वो है या नहीं। बात समझ गए? अब आप नेक्स्ट टॉपिक पर आओ, देखो इसके कितने इंपॉर्टेंट Shorts हैं, है ना, हम Shorts को भी नहीं छोड़ सकते यानी कि। अब नेक्स्ट टॉपिक इसमें आएगा इंडियन गवर्नमेंट डेट वल्नरेबिलिटीज, कि इंडिया के जो गवर्नमेंट डेट वल्नरेबिलिटीज हैं इंडियन गवर्नमेंट की, वो कैसे है, उसको कैसे पता लगाए हम। कह रहा आईएमएफ ने इंडिया को कॉशन किया कि भैया समझ जाओ अभी भी समय है, बहुत डेट वल्नरेबिलिटी है, एनुअल आर्टिकल छापा, कंसल्टेशन रिपोर्ट छापी, उसके तहत इसमें बता-, बताया गया कि फंड का जो सर्विलेंस फंक्शन है वो आपका आर्टिकल ऑफ एग्रीमेंट के अंदर तो आता ही है मेंबर कंट्रीज का। तो आईएमएफ ने क्या बोला, रिक्लासीफाई करते हुए कहा है कि India de facto exchange rate regime from floating to stabilise arrangement पे चलता रहा है। आपको ये पता है एक्सचेंज रेट कैसे होते हैं, एक फ्लोटिंग होता है, एक आपका स्टेबलाइज होता है, या आप कह लो इसको फिक्स कह लो, ठीक है। फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट का मतलब होता है गाइस कि आपकी जो भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट हो रहा है या आपकी जो डॉलर रुपी की वैल्यू है, वो सारा का सारा एक्सचेंज सिस्टम आपका demand and supply of market system के तहत चलता है। स्टेबलाइज में आपकी गवर्नमेंट फिक्स करती है कि क्या रेट रहेगा आपका रुपी का डॉलर के कंपैरिजन। तो कह रहा है जो दिसंबर 2022 से अक्टूबर 2023 का पीरियड था, इसमें इंडियन गवर्नमेंट ने क्या करा, अपना फ्लोटिंग से स्टेबलाइज अरेंजमेंट कर दिया। स्टेबलाइज अरेंजमेंट का मतलब यहाँ और ध्यान से समझा रखा है कि exchange rate beyond 2% band से नहीं बढ़ा इन 6 मंथ। इसकी वजह से क्या हुआ, as a result of official action की वजह से ऐसा हुआ। तो आईएमएफ ने बोला कि भैया जो आपका इंडिया का जनरल गवर्नमेंट डेट है वो एक्सीड कर रहा है 100% जीडीपी से भी ज़्यादा बढ़ के आगे बढ़ रहा है। इंडिया की जीडीपी कह रहा है कि जो जीजीडी है यानी कि जनरल गवर्नमेंट डेट है वो कम आपका बहुत ज़्यादा हो चुका है लास्ट ईयर से, मतलब it was like 80.9% of GDP. तो यहाँ पर ये कह रहा है कि हमने, हमने तो जबकि इसके रिलेटेड बहुत काम करा हुआ है, fiscal responsibility and budget management भी बनाया है, कई सारे आर्गूमेंट भी चले हैं, लेकिन यहाँ कह रहा है कि इशू क्या हुआ, कह रहा है गवर्नमेंट सिक्योरिटी जो होती है अगर सडन इंक्रीज हो जाए सॉवरेन रिस्क प्रीमियम में तो आपकी बैलेंस शीट की धज्जियाँ उड़ा देती है, आपकी रिड्यूस कर देती है बैंकिंग लेंडिंग एपेटाइट को। ये एक बड़ा क्राइसिस है इसके अंदर। उसके बाद अनसिक्योर्ड अगर रिटेल लोन्स आपने लिए हैं उससे क्या फ़र्क पड़ेगा, कह रहे डिजिटलाइजेशन करा आपने, क्रेडिट ग्रोथ को बढ़ाओ। इन्फ्लेशन का कोई एविडेंस यहाँ नहीं पाया गया, लेकिन आईएमएफ कुछ कह रहा है कि हाई इन्फ्लेशन है इनकी कंट्री में बहुत ज़्यादा। यहाँ पर कह रहा है इनका डेट्स का स्ट्रक्चर सर्विस कैपेसिटी, इनकी बैलेंस शीट की रिस्क बहुत बढ़ी हुई है। फाइनेंशियल सेक्टर में ये बात कही जा रही है। तो ये कंपैरिजन यहाँ पर इंडियन गवर्नमेंट के डेट वल्नरेबिलिटी कह रहा है कि एक तो ये आईएमएफ का कहना है, यहाँ पे इंडिया इसका जवाब दे रहा है कि देखो जी गवर्नमेंट सिक्योरिटी की बात रही तो यहाँ पे बहुत रिस्क दिखा रहे हैं आईएमएफ वाले। इंडिया कह रहा है कंसर्न इज फार फेस्ड, ठीक है, कंसर्न अभी इतना ज़्यादा भी नहीं है कि हम इसको मतलब ठीक चल रहा है इंडिया के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये सारा का सारा देखो, हम फाइनेंशियल सेक्टर में देखो हम क्या कह रहे हैं, banking system are in their best shape in over a decade, जबकि आईएमएफ क्या कह रहा है कि एक्सटर्नल और इंटरनल शॉक की वजह से इनका क्रेडिट स्ट्रेस बढ़ा हुआ है। तो आईएमएफ का ये सब हमारी economy के लिए कहना है, ठीक है। अब हम थोड़ा सा ना इन बातों को इसलिए ज़्यादा ट्रस्ट नहीं करते हैं क्योंकि IMF, World Bank all are sponsored by the developed nations, तो हम इसलिए थोड़ा सा ना इस चीज़ में बड़ा वो होते हैं कि भाई ट्रांसपेरेंसी का है, अभी क्रेडिट वर्थीनेस में भी तुमने हमारी लगा दी है ना, तो इसीलिए we are not completely trust on them, हम अपने भी पैरामीटर्स के अकॉर्डिंग चेक करके ही बात करते हैं। अच्छा, नेक्स्ट हमारा बिल है सीजीएसटी बिल 2023। पार्लियामेंट में पास हुआ ये बिल, अमेंड किया है इसने सीजीएसटी एक्ट 2017 को। उसका क्वालिफिकेशन चेंज करी है, मेंबर जो बैठते हैं जीएसटी अपीलेट ट्राइब्यूनल में, उनकी एज लिमिट जो थी प्रेसिडेंट की मेंबर्स की, उसको बढ़ाया गया है। सीजीएसटी 2017 में लिवाए किए जाते थे CGST inter state supply goods and services पर करा जाता था। इसी एक्ट के तहत जी आपका जीएसटी काउंसिल के अकॉर्डिंग आपका वो बैठते थे जी जीएसटी अपीलेट ट्राइब्यूनल वाले। अब जीएसटी अपीलेट ट्राइब्यूनल वाले ना सेकंड अपीलेट अथॉरिटी है जीएसटी फ्रेमवर्क के अंदर ही। अब ये क्या कह रहा है, कौन कौन से चेंजेस किए गए हैं। तो पहला चेंज किया गया है change in qualification for members of G G S T act, यानी कि एडवोकेट अलाउ करा जाए with at least ten years of experience. Judicial members का होना ही चाहिए। क्या होना चाहिए कि अगर आप जीएसटी अपीलेट ट्राइब्यूनल में मेंबर बनना चाहते हो तो आपको क्या होना चाहिए, दस साल एटलीस्ट आप जुडिशल मेंबर का एक्सपीरियंस लेकर बैठे हो, या आप इनडायरेक्ट टैक्सेशन का एक्सपीरियंस हो। मिनिमम एज जो प्रेसिडेंट की हो वो पचास साल हो। इंक्रीज आपकी एज लिमिट करी गई है जी स्टेट में sixty seven to seventy years, members की sixty five to sixty seven years. यहीं पे आप गलतियां कर देते हो, बहुत आँख खोल के दिमाग खोल के इसको समझना कि इस बिल के तहत मेंबरशिप जो भी है उनका एज को रेज किया गया है। अब याद रखना, अगर आ जाए जीएसटी अपीलेट ट्राइब्यूनल में कितने लोग बैठते हैं तो कॉम्पोजिशन समझो, एक प्रेसिडेंट होता है, एक जुडिशियल मेंबर होता है, तो टेक्निकल मेंबर्स होते हैं। तो जो भी व्यक्ति एलिजिबल है to be appointed as judicial member वो जज होंगे हाई कोर्ट के या डिस्ट्रिक्ट जज के, एडिशनल कोर्ट के, at least for seven ten year sorry, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक पे चलो, नाम है policy measures taken by RBI, ठीक है। तो क्या हुआ, कुछ डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ के लिए, कुछ रेगुलेटरी पॉलिसीज़ के लिए आरबीआई ने कुछ मेजर्स उठाए हैं। और सबसे पहला मेजर है enhancing UPI transaction limit for specified categories, कि यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस की ट्रांजैक्शन के तहत कुछ स्पेसिफिक कैटेगरी में ट्रांजैक्शन लिमिट को बढ़ाया जाए। अब वो क्या है, तो बोला गया है कि अगर कोई हॉस्पिटल का खर्चा है यूपीआई से दिया जा रहा है, ट्रांजैक्शन की जा रही है, या किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में ट्रांजैक्शन की जा रही है यूपीआई की मदद से, तो वो एक लाख से बढ़ाकर पाँच लाख कर दी गई है।
फिर ये ट्रांजैक्शन लिमिट को कैप भी करा गया है, कितना, 1 lakh, except of you category, capital market ये सब हटा दो, यहाँ पे 2 लाख चलता है। इसके अलावा ट्रांजैक्शन लिमिट कई जगह पे कैपिंग भी करी गई है। यहाँ पर एक चीज़ और बिठाई गई है, फिनटेक रिपोजिटरी, जो एक आपका ऑप्शनलाइज हुआ, ये 2024 में ही अप्रैल में कह रहे हैं ये रिजर्व, इसको लगाएंगे हम, क्या, रिजर्व बैंक इनोवेशन हब। फिर यहाँ पर इन ट्रांसपेरेंसी को इन्हांस करने के लिए रेगुलेटरी, क्योंकि हमने कहा ना कुछ डेवलपमेंट की है आरबीआई ने, कुछ आपका रेगुलेशन लगाए हैं, इसके लिए रेगुलेशन के लिए वेब एग्रीगेशन लोन प्रोडक्ट्स है, इससे ऑपरेशन की ट्रांसपेरेंसी बढ़ेगी। यूपीआई आते ही आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कब लॉन्च हुआ, 2016। इंस्टेंट पेमेंट सिस्टम है, एनपीसीआई लेकर आया, national payment corporation of India, दो फैक्टर ऑथेंटिकेशन है। आज की डेट में 40% ऑफ इंडिया के जो डिजिटल ट्रांजैक्शन हो रही है वो यूपीआई से होती है। रिसेंट पास्ट में आपको याद होगा, मैंने आपको पहले भी बताया है, यूपीआई से ही हमारा फ्रांस भी India made UPI payment deal France को की है हमने, यूएई को की है, श्रीलंका को की है। गाइस बिल्कुल आपके ये चीज़ें ना, ये इतनी ऐसी चीज़ें हैं जो आपके दिमाग में, हर टॉपिक देखो अपने आप में स्पेसिफिक है, इसलिए आपको हर टॉपिक आप एज अ एस्पिरेंट आपको ज़रूर पता होना चाहिए, ठीक है। अब हम चलते हैं वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट ऑन एक्सटर्नल डेट। तो वर्ल्ड बैंक ने एक रिपोर्ट, एनुअल रिपोर्ट को रिलीज़ करा है जिसका नाम है इंटरनेशनल डेट रिपोर्ट 2023। इस रिपोर्ट में वो एनालाइज करेंगे एक्सटर्नल डेट को, स्टैटिस्टिक्स को for 122 low and middle income countries. इसकी की हाईलाइट चेक करते हैं। तो पहला हाईलाइट क्या है, हिस्टोरिक राइज इन डेट, कि पब्लिक एंड पब्लिकली जो गारंटेड डेट सर्विस होती है, कौन कर रहा है इसकी payment, L M I C. One third सच ऐसी जो डेट कैरी है उसमें वेरिएबल इंटरेस्ट रेट है, सडन इंक्रीज हो रहा है, रिस्क बढ़ रहा है। डेट सर्विस कॉस्ट क्या होता है, क्योंकि जैसे जैसे इंटरेस्ट रेट बढ़ रहा है, क्या हो रहा है, याद रखो, जैसे जैसे इंटरेस्ट रेट बढ़ता है आपका एक्सचेंज रेट अनफेवरेबल होने लग जाता है और आप डेट पे डेट, डेट पे डेट में फंसने लग जाते हो। अब आप ही सोचो ना, अगर वन रुपी डॉलर बढ़ता चला जाएगा, इंटरेस्ट रेट बढ़ता चला जाएगा, even in the debt also, तो भी आपका बहुत ज़्यादा मामला अल्टीमेटली आप सोचोगे अनफेवरेबल हो जाएगा ना, आपको लगेगा यार कितना डेट करें। Crowding out of priority and debt services को आपने क्या करा, स्पेंड करना शुरू कर दिया हेल्थ में, एजुकेशन में, इसके अलावा कुछ और चीज़ें कर रहे हो तो, तो ठीक है, अगर आप अदरवाइज आप फंसने वाले हो। आउटफ्लो मनी देखो, tighter monetary policy advance economies करती जा रही है। एक्सटर्नल डेट एक आया मामला, एक्सटर्नल डेट क्या होता है, यानी कि आपने मनी कहाँ से, आपने अपनी कंट्री में पैसा नहीं बोरो कर रहे, आप बाहर से बोरो कर रहे हो, आप लोकल रेवेन्यूज को सप्लीमेंट कर रहे हो, आप पेड बैक करने के लिए, आप बोरो करने के लिए, मतलब देखो अगर उधारी देखो किसी एसेट को बनाने के लिए की गई है ना तो वो गलत नहीं है, पर अगर कोई भी उधारी डेट चुकाने के लिए की गई है, मतलब आप ना सोचो ना, आपने आपके पास।
पैसे नहीं है, ठीक है, आपने किसी फ्रेंड से लिए, उसको आपको बोरो कर दिए, फिर आप जो उसके पैसे चुकाने के लिए फिर किसी फ्रेंड से पैसा ले रहे हो, तो यहाँ तो आप डेट पे डेट पे फंसने वाले हो। लेकिन अगर आप कुछ चीज़ बना रहे हो, कोई एसेट क्रिएट कर रहे हो, तो वहाँ पर मामला अलग हो जाता है। रिकमेंडेशन दी गई है क्या कि पोर्टफोलियो एनालिसिस करना शुरू कर दो, डेट इंस्ट्रूमेंट के रिस्क देखो, कॉस्ट चेक करो। एक शब्द होता है डेट बाय बैंक्स, यानी कि आप कंट्री के स्टॉक ऑफ नॉमिनल डेट को रिड्यूस करो अगर debt is trading at deep discount. Deep exchanges करो, स्वैप कर दो आप डेट को, आउटस्टैंडिंग डेट को for new debt to lengthen the average maturity. Debt for nature swaps, यानी कि अगर आप डेट रिलीफ को कंबाइन कर देते हो अपने पार्टिसिपेटिंग सॉवरेन से, तो यहाँ पर आपका रिसोर्सेज ग्रीन प्रोजेक्ट्स के लिए फ्री होते चले जाएंगे। नेक्स्ट इसके अंदर टॉपिक गाइज आता है क्रिप्टो असेट इंटरमीडियरीज। क्या है टॉपिक? फाइनेंशियल स्टेबिलिटी इम्प्लीकेशन है, मेल फंक्शन कर गई तो ये निकालता कौन है? याद रखो क्रिप्टो असेट इंटरमीडिएरी की रिपोर्ट निकालता है कौन? कौन? Financial stability board. MCI integral part है क्रिप्टो असेट इकोसिस्टम का, इसमें क्रिप्टो करेंसी भी होती है, इसमें नॉन फंजिबल टोकन्स भी होते हैं। क्रिप्टो एसेट का मतलब ही है डिजिटल रिप्रेजेंटेशन, और ये ट्रांसफर आपके इलेक्ट्रॉनिक तरीके से होती है, लेजर टेक्नोलॉजी, ब्लॉकचेन की मदद से। फिर यहाँ एक टॉपिक आया फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बोर्ड, इसका ऑफिस कहाँ है? बेसल स्विट्जरलैंड में। 2009 में आया। फाइनेंशियल सक्सेसर है फाइनेंशियल स्टेबिलिटी फोरम का, 71 मेंबर हैं इसके, इंडिया भी इसका मेंबर है, याद रखो। इसका फंक्शन है ग्लोबल फाइनेंशियल सिस्टम की जो भी वल्नरेबिलिटी है उसको हटाना, मॉनिटर करना मार्केट सिस्टम को। और याद रखो एमसीआई क्या है, एक तरह का इंडिविजुअल फर्म है, ग्रुप ऑफ फर्म्स हैं, ट्रेडिंग करवाती है, रिवॉल्व कराती है ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म्स को, ओपेकनेस को दूर करने का काम है, सारी न्यू अपॉर्चुनिटी देती है, लोअर ऑफिस बने, वल्नरेबिलिटी मार्केट की ख़त्म हो, साइबर अटैक से बचाना, ये सब काम करते हैं ये, ठीक है। नेक्स्ट आपका आता है report on agriculture crop insurance scheme, यानी कि पब्लिक अकाउंट कमेटी। देखो ये सारी रिपोर्टें याद रखो गाइस, कौन सी रिपोर्ट कौन निकाल रहा है, एग्रीकल्चर क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम की रिपोर्ट कौन निकालता है, पीएसी, कौन, पब्लिक अकाउंट कमेटी। रिपोर्ट ने फोकस किया वेरियस क्रॉप्स इंश्योरेंस स्कीम से, चाहे वो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना रही हो, चाहे वो restructured weather based crop insurance scheme रही हो। रिपोर्ट किस पे बेस्ड होती है, क्या की रिपोर्ट है, 2017 की, ministry of agriculture farmers welfare से ली गई है। फिर फाइंडिंग क्या है इस रिपोर्ट की, सबसे पहली फाइंडिंग है delayed release of funds by state governments, low coverage of farmers, delay in issue of notification, settlement claim होते चले जाएं। पब्लिक अकाउंट कमेटी क्या है कि out of 3 financial parliamentary committee, दो आपके स्टेट कमिटीज़ भी हैं, कुछ कमेटी पब्लिक अंडरटेकिंग्स की भी हैं। तो यहाँ पर क्या है, 22 मेंबर्स हैं, 15 लोकसभा के, 7 आपके राज्यसभा के। Chairperson is appointed by Lok Sabha speaker, ठीक है। पहला सेटअप 1921 में किया गया था मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स के तहत। अच्छा, क्या क्या रिकमेंडेशन पीएसी दे रही है तो हमें याद रखना है।
पब्लिक अकाउंट कमेटी कहती है नेसेसरी मैकेनिज्म लो, फंड को टाइमली स्टेट स्टेट गवर्नमेंट जो है वो रिलीज करे। आपके जो किसान कार्ड है, सॉइल हेल्थ कार्ड है, उसको डेटाबेस में रखो ताकि आप ये इंश्योर कर सको कि डिलीवरी मैकेनिज्म खराब नहीं होना चाहिए आपका। आप अकाउंटेबिलिटी हमेशा दिमाग में रखो, क्रॉस कटिंग करके चेक करो, डेटा कुछ क्रॉप यील्ड का खराब तो नहीं हो रहा है। इस सारी बातों का ध्यान रखना है। नेक्स्ट टॉपिक है बेसिक एनिमल हस्बेंड्री स्टैटिस्टिक 2023। कौन निकालता है? Ministry of fisheries animal husbandry ये सारे रिपोर्ट को रिलीज करती है, ठीक है। बेस याद रखना, बेसिक एनिमल हस्बेंड्री की रिपोर्ट कौन निकालता है? Ministry of fisheries animal husbandry and dairy, ठीक है। इसका आपका एस्टिमेट करते हैं, ये मिल्क को, एग को, मीट को, इन सबको करते हैं। इसका प्रोडक्शन बताया हुआ कितना कितना इन्हांस हुआ है। देखो याद रखो, मिल्क प्रोडक्शन इन्हांस हुआ है, सबसे मेजर कंट्रीब्यूशन किसका है? यूपी का। एग प्रोडक्शन को सिल्वर रिवोल्यूशन कहते हैं, ये भी क्या हुआ है, इसमें ग्रोथ आई है, इसमें मेजर कंट्रीब्यूटर है आपका Andhra Pradesh and after that Tamil Nadu. ये याद रखना, फिगर्स को बिल्कुल नहीं भूलना है। पिंक रिवोल्यूशन का मतलब क्या होता है? मीट का प्रोडक्शन। इसमें क्या हुआ है, इसमें दिखाया गया ग्रोथ लेवल दिखाया हुआ है यूपी में अगेन यहाँ पर, तो यानी मिल्क और मीट दोनों यूपी में खूब है। फिर वूल का प्रोडक्शन देखो, यहाँ पर डिक्रीज हुआ है, राजस्थान है यहाँ पर वूल का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? राजस्थान एंड फॉलोड बाय और Jammu and Kashmir. Father of white revolution कभी नहीं बोलना, पद्म विभूषण डॉक्टर वर्गीस कुरियन। इन्होंने क्या किया था? ऑपरेशन फ्लड चलाया था ताकि इंडिया में इंडिया एक बिगेस्ट मिल्क प्रोड्यूसिंग कंट्री बन जाए। नेक्स्ट आता है topic national geoscience data repository portal. ये पोर्टल क्या है? ये पोर्टल बेसिकली मिनरल एक्सप्लोरेशन के तहत कराया जाता है। इसमें geological, geo chemical, geophysical, mineral exploration data है। बेस लाइन आपको जियो साइंस का डेटा लेकर बताता है। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, ये भी हमें नहीं बोलना। इस पोर्टल से फ़ायदा क्या है? इस पोर्टल से सबसे बड़ा फ़ायदा है कि आपको इनकरेज करेगा ट्रांसपेरेंसी, नॉलेज शेयर होगा, ओपन एक्सेस मिलेगा, एक्सपीडाइट होंगी, कवरेज होगी, एक्सप्लोरेशन होंगी। फिर एनएमईपी क्या है? एक्सप्लोरेशन एक्टिविटी का काम करती है, रेवेन्यू शेयरिंग का काम करती है एंटायर कंट्री के लिए, ठीक है। Geological survey of India headquarters बिल्कुल याद रखते हैं कोलकाता। कब आया? 1851, मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के अंदर है, रीजनल ऑफिस भी हैं इसके। अच्छा, इसके अलावा industrial corridor development in India की अगर हम बात करें तो एशियन डेवलपमेंट बैंक ने डॉलर टू फिफ्टी मिलियन लोन दिया है for industrial corridor development in India. तो यहाँ पर ये याद रखना, इंडस्ट्रियल कॉरिडोर की अगर जहाँ जहाँ पर बात आए तो ये आप याद रखना, government of India and ADB ने साइन किया है मिलकर industrial corridor development in India. Dollar two fifty million policy इस पे सपोर्ट करेंगी इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट करने के लिए। तो इसमें एक सब प्रोग्राम्स चलाए जाएंगे। एडीबी का ऑफिस याद रखना मल्टीलेटरल आपका मनीला फिलीपींस में है, मल्टीलेटरल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है। इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स क्यों ज़रूरी होते हैं? ताकि इंडस्ट्री बने, इंफ्रास्ट्रक्चर बने, जिससे ओवरऑल आपकी economy, सोशल डेवलपमेंट हो पाए। किसी भी देश में इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बनने के क्या फ़ायदे होते हैं? इंडिया का मैन्युफैक्चरिंग में कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ेगा, इंडिया का क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर बनेगा। तो याद रखो, इसीलिए किया जा रहा है ये काम। तो नेशनल आपका जो इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है वो आपका इस तरह से तैयार किया जाएगा guys. See this is how Delhi Mumbai industrial corridor, Amritsar Kolkata Delhi, इस तरह से तैयार किया जा रहा है, ठीक है। तो ये हो गया। नेक्स्ट आपका टॉपिक आता है that is Two point O topic last topic से चल रहे हैं, थोड़ा सा आप, आप ध्यान से सुनो। तो एम्पलीफी टू पॉइंट ओ क्या है? Ministry of housing and urban affairs ने असेसमेंट एंड मॉनिटरिंग प्लेटफॉर्म बनाया है liveable, inclusive and future ready urban India के लिए। पोर्टल में क्या है? पोर्टल में रॉ डेटा बढ़ा हुआ है इंडियन सिटीज़ के बारे में कि Indian cities academic wise, researcher wise, stakeholders wise कैसी हैं। तो बताया गया करंटली 225 अर्बन लोकल बॉडीज़ हैं जहां पर ऑन बोर्डेड डेटा मिला है, 150 सिटीज़ का अभी भी अवेलेबल आपका है उसके अंदर से। इनिशिएटिव में क्या है, नया फ्रेमवर्क, ताकि देखो एक आपके पास डेटा होगा तभी तो आप सोच पाओगे अर्बन डेवलपमेंट कैसे करनी है। तो ये बात है। Last topic is about anarcho capitalism. क्या मतलब है? पॉलिटिकल फिलोसफी है जहाँ पर आप स्टेट को अबॉलिश कर रहे हो, जहाँ पर आप लॉ एंड ऑर्डर को क्या कर रहे हो, प्रोविजन ला तो रहे हो, लेकिन लॉ एंड ऑर्डर का प्रोविजन कैसे है, कौन संभालेगा लॉ एंड ऑर्डर आपके कंट्री का, आपके स्टेट का? प्राइवेट कंपनीज, फ्री मार्केट में। तो ट्रेडिशनली फ्री मार्केट का मतलब होता था प्राइवेट प्रोविजन जो आपके गुड्स एंड सर्विसेज के लिए लगता था, वहाँ पे पुलिस एंड कोर्ट नहीं होता था। लेकिन एनार्को कैपिटलिस्ट का मतलब ही यही है कि प्राइवेट कंपनीज फ्री मार्केट में जाके कम्पीट करेंगी और लीगल सर्विसेज वगैरह को प्रोवाइड करेंगी। ये जो टर्म है याद रखना, ये कॉइन की गई थी बाय मुर्रे रॉथबार्ड के तहत। बिल्कुल नहीं भूलना है इसका एक भी पॉइंट, ठीक है। So thank you so much guys, आज काफ़ी वीडियो लंबी हो गई लेकिन इंपॉर्टेंट था हमारा शॉर्ट सारे कवर हो जाएं, सारे शॉर्ट कवर कर दिए गए हैं। ध्यान से इसको सुनना है, रिवाइज करना है प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से। कभी-कभी कुछ फैक्ट्स आपको लिखने पड़ सकते हैं मेंस में, even in the interviews they can ask, तो आपको रेडी रहना है, इंटीग्रेटेड पढ़ाई करनी है पूरी अच्छे से। Thank you so much for listening. Do like, share and subscribe to PM Paathshaala. Have a nice day to all.